जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है बेस्ट एग्जाम के यूट्यूब चैनल पर। CRPF head constable ministerial recruitment 23 का एग्जाम यहां पर चल रहा है। बात करने वाले हैं कि CRPF head constable ministerial में कितने नंबर तक आप लोगों को स्कोर करना पड़ेगा, मतलब Typing के लिए कितने नंबर तक आप लोगों के बन रहे हैं तो आप लोगों को Typing टेस्ट में बुलाया जाएगा। काफी अभ्यर्थी ऐसे हैं जिनका पेपर 22 तारीख को हो गया था, जो कि पेपर का लेवल है थोड़ा ईजी था, लेकिन अब धीरे धीरे पेपर के लेवल में है चेंजेस देखने को मिल रहा है। ऐसे में क्या जिनका पेपर आगे होगा तो क्या उनको यहाँ पर फायदा होगा या नुकसान होगा, नॉर्मलाइजेशन में किन किन अभ्यर्थियों के नंबर यहां पर बढ़ने वाले, साथ ही नॉर्मलाइजेशन में कितने नंबर तक आप लोगों के बढ़ सकते हैं, बिल्कुल इस वीडियो में उसी के बारे में पूरी की पूरी जानकारी आप लोगों को डिटेल से बताने वाला हूं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए और आगे आने वाली CRPF head constable ministerial recruitment 2023 से जुड़ी हर लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाना चाहते हैं, चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं, आपका जो एग्जाम था वो 22 फरवरी से लेकर 28 फरवरी तक चलने वाला था, लेकिन बाद में आप लोगों का एग्जाम है उसकी डेट को आगे भी बढ़ा दिया, मतलब मार्च में भी आप लोगों का एग्जाम होने वाला है। और आप सभी को पता है दो दिन से ज्यादा अगर एग्जाम होता है तो उसके बाद में उसमें नॉर्मलाइजेशन की जो प्रक्रिया है वो काम में ली जाती है। तो आप लोगों का जो एग्जाम है वो भी लंबा चलेगा, इसलिए सीआरपीएफ भी इस बार आप लोगों का नॉर्मलाइजेशन का तरीका अपनाने वाली है। और नॉर्मलाइजेशन में किन किन अभ्यर्थियों को फायदा मिलने वाला है, साथ ही Typing के लिए मिनिमम कितना स्कोर आप लोगों को करना पड़ेगा ताकि आप लोग Typing कर पाए, कितना नंबर आप लोगों के बन रहे हैं, तो आप लोगों को रिटन एग्जामिनेशन के बाद में Typing की भी तैयारी आप लोगों को शुरू कर देनी चाहिए। तो बिल्कुल सबसे पहले बात कर लेते हैं कि Typing को लेकर। दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता, इससे पहले आप लोगों का जो रिक्रूटमेंट आया था वो 2016 में आया था। लास्ट टाइम जो आप लोगों का रिक्रूटमेंट आया था वो 2016 में आया था और जिसका प्रोसेस है वो 2017 में शुरू हुआ था। इस रिक्रूटमेंट में क्या हुआ था, सबसे पहले फिजिकल हुआ था, लेकिन इस बार सबसे पहले रिटन एग्जामिनेशन हो रहा है। और रिटन एग्जामिनेशन की जो कट ऑफ है वो सीआरपीएफ पहले ही बता देती है भाई कि Typing के लिए इतने नंबर तो आप लोगों के आने ही चाहिए, क्योंकि आप सभी को पता है Typing की अगर बात करें तो पिछली भर्ती में भी, जिस भर्ती में मैं खुद भी था, उस भर्ती में दोस्तों तीन तीन सौ अभ्यर्थियों को बुलाया जा रहा था, जिनमें मात्र एक से दो ही कैंडिडेट ऐसे थे जो Typing क्वालिफाई कर रहे थे। मतलब Typing में बहुत ही कम बच्चे क्वालिफाई होते हैं, तो इसलिए आप लोगों के लिए Typing के लिए जो क्राइटेरिया रखा जाएगा वो मिनिमम क्राइटेरिया रखा जाएगा। मतलब अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और अगर आप 40 नंबर भी लेके आएंगे 100 में से, तो आपको फिजिकल के लिए और Typing के लिए यहां पर बुलाया जाएगा। अगर आप ओबीसी कैंडिडेट है या फिर आप एससी कैंडिडेट है या फिर आप एसटी कैंडिडेट है, अगर आप 35 नंबर भी लेके आते हैं तो भी आप लोगों को Typing टेस्ट के लिए सीआरपीएफ बुलाने वाला है। मतलब जो भी कैंडिडेट है एग्जाम दे के आ रहे हैं और जिसको लगता है कि हाँ इतने नंबर तो मेरे आ ही जाएंगे, तो आपको अब साथ साथ में Typing की तैयारी भी शुरू कर देनी चाहिए। अब तीसरी बात आती है कि आपका जो एग्जाम है वो 22 फरवरी से शुरू हुआ है और अभी आप लोगों का एग्जाम है वो मार्च महीने तक चलने वाला है। ऐसे में जो 22 फरवरी का जो पेपर था उसमें और आज जो पेपर हो रहे उनके लेवल में थोड़ा थोड़ा चेंजेस देखने को मिल रहा है। तो ऐसे में क्या इन अभ्यर्थियों को फायदा होगा या नहीं होगा या नुकसान होगा, तो मैं क्लियर कर देता हूं क्यों ऐसी कुछ भी बात आप लोगों के साथ में नहीं होने वाली है, क्योंकि इस बार भी आप लोगों का नॉर्मलाइजेशन का तरीका अपनाया जाएगा। और आप सभी को पता है एसएससी जीडी जैसे एग्जाम है जिनमें कम से कम दो नंबर और मैक्सिमम बात करें तो पंद्रह नंबर तक नॉर्मलाइजेशन में बढ़ते हैं। अगर आपके तीस नंबर भी आ रहे हैं तो भी आप लोगों को Typing की तैयारी जरूर करनी है। हो सकता है नॉर्मलाइजेशन में आपके दस नंबर बढ़ जाए और मिनिमम क्राइटेरिया आपसे ही आप आगे चले जाए और आप लोगों को Typing के लिए बुला लिया जाए। काफी बच्चे ऐसे हैं जिन जो सोच रहे हैं कि सर मेरे साठ क्वेश्चन सही हो रहे हैं, साठ नंबर बन रहे हैं, तो अभी आप लोगों का नॉर्मलाइजेशन भी होगा। और नॉर्मलाइजेशन में क्या देखा जाता है, पेपर का लेवल देखा जाता है कि किस पारी में कौन से पार्ट में यहां पर पेपर का लेवल अच्छा था और उसी के अकॉर्डिंग नॉर्मलाइजेशन किया जाता है। और जिन बारियों में पेपर का लेवल अच्छा होता है उनमें नॉर्मलाइजेशन में भी नंबर बढ़ जाने। तो अभी आप लोगों को बिल्कुल भी घबराना नहीं है, ये नहीं सोचना कि मेरा पेपर काफी हार्ड था, जितना स्कोर मैं कर रहा था उतना स्कोर नहीं हो पाया, जबकि मेरे दोस्त का पेपर जो पहले हुआ था उसने काफी अच्छा स्कोर किया। अभी आपका नॉर्मलाइजेशन होगा और नॉर्मलाइजेशन में आप लोगों के नंबर भी बढ़ने वाले हैं। तो बिल्कुल जिन अभ्यर्थियों का एग्जाम हो चुका है वो साथ साथ में Typing की तैयारी भी शुरू कर दीजिएगा। बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, पंद्रह सौ के लगभग पदों का ये रिक्रूटमेंट है और डायरेक्टली आपको हवलदार क्लर्क बनने का मौका यहां पर मिलने वाला। इसके साथ ही मैं आप लोगों को बता दूं, बहुत सारे रिक्रूटमेंट आप लोगों के आए हुए हैं और वर्दी बेस जो हमारा बेस था उससे अच्छी बात है कि हिंदी के क्वेश्चन लगभग उसी से आ रहे हैं, मैथ और रीजनिंग के क्वेश्चन भी वहीं से आ रहे हैं। जीके हमने बताया था कि इसमें जनरल एबिलिटी में जीके आप लोगों का आने वाला है और जीके ही हमने पढ़ाया था पूरे कोर्स में और जीके से ही क्वेश्चन आ रहा है, तो काफी अच्छा बच्चों का रेस्पॉन्स आ रहा है। बाकी अगर आप इनमें से किसी भी रिक्रूटमेंट के लिए अगर आपने फॉर्म अप्लाई किया है तो आप लोगों के लिए हमारा फिर से एक कोर्स आ चुका है और सभी कोर्सों पर बम्पर ऑफर चल रहा है, वो भी मात्र दो सौ निन्यानवे रुपए में। चाहे आप एसएसबी ट्रेड्समैन के प्रहरी बेच ज्वाइन कर सकते हैं, अगर आप सीआईएसएफ ट्रेड्समैन और हेड कांस्टेबल दोनों की एक साथ तैयारी करना चाहते हैं तो आप AK forty seven batch join कर सकते हैं। सीआईएसएफ फायरमैन की तैयारी के लिए आप लक्ष्य बैच ज्वाइन कर सकते हैं, जिनमें आपको ऑल सब्जेक्ट की क्लास है, पीडीएफ नोट्स और टेस्ट सीरीज पूरा का पूरा स्टडी मटेरियल आप लोगों को दिया जा रहा है। तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, प्ले स्टोर पे जाके भी आप बेस्ट एग्जाम का एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, अपनी तैयारी को और ज्यादा बेहतरीन कर सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।